हाय एवरीवन, सो आज की वीडियो में हम L&T infotech या LTI कंपनी के बारे में हर चीज़ को बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे, चाहे वो सैलरी की बात हो, इन हैंड सैलरी की बात हो, सीटीसी की बात हो, फिर उसके बाद जॉब प्रोफाइल्स की बात हो, ट्रेनिंग्स की बात हो, उसके बाद हाइक्स हो, Work Culture हो, सबको इसी वीडियो में शॉर्ट में और डिटेल में डिस्कस करेंगे बिना एक भी सेकेंड गंवाए। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले इसकी जॉब प्रोफाइल्स क्या हैं, उनका सीटीसी क्या होता है और सैलरी क्या होता है, ये चीज़ आपको क्लियर करना जरूरी है। तो देखो, जनरली जब आपको LTI हायर करती है तो एक पोजीशन होती है GET 2। जब आप लेवल 1 क्लियर कर लोगे, इनका जो टेस्ट होता है, जो मतलब ऑनलाइन एग्जाम होता है, अगर आप उसका लेवल 1 क्लियर करते हो तो जो जी टू वाली पोजीशन, जी टी टू वाली पोजीशन दी जाती है, जनरली freshers को इसी पोजीशन पे बेसिकली हायर करती है कंपनी, अगर ऑफ कैंपस हायर करे या ऑन कैंपस हायर करे। अगर आपका टीयर 3 कॉलेज है तो लगभग इसी लेवल पर ज़्यादातर मेजॉरिटी लोग सेलेक्ट होते हैं। G E two, G E T two मतलब ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी 2, ठीक है। और इससे ऊपर का जो लेवल होता है वो होता है जी ई टी 4, ठीक है, मतलब ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी 4, जिसके लिए आपको एक लेवल ऊपर वाला कोडिंग टेस्ट भी क्लियर करना पड़ता है, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं इनके सबसे पहले सीटीसी और इन हैंड सैलरी के बारे में। अब ये जो जी ई टी 2 वाली पोजीशन है, इसके लिए जो सैलरी होती है वो होती है 5 एल पी ए, ये पूरा सीटीसी होता है 5 एल पी ए का, ठीक है। अब इस 5 एल पी ए में जो आपका बेस सैलरी होगी वो होगी 4.25 एल पी ए, यानी 4.25 लाख। इसी के साथ आपका जितना भी बेस सैलरी होता है उस पर आप ये समझ सकते हो कि आपकी टोटल बेस सैलरी का लगभग 20% आपको बोनस मिलता है एज अ एनुअल बोनस, ठीक है, एज अ एनुअल बोनस। तो आपकी बेस सैलरी है 4.25 लाख, तो आप 80,000 के समथिंग मान सकते हो आपको एक ये एनुअल बोनस मिलेगा, या जिसको आप वेरिएबल बोल सकते हो। इसमें आपका 40,000 तो डायरेक्टली इसको वेरिएबल बोलते हैं, वेरिएबल पे जो आपको ईयर एंड में मिलता है, और एक आपका 40,000 आप परफॉर्मेंस बोनस बोल सकते हो, तो वो आपका टोटल ये वेरिएबल में आता है, ठीक है, जो आपको ईयर एंड में मिलता है। तो आपका बेस पैकेज होगा 4.25 और आप इसको 80,000 रुपये मान सकते हो वेरिएबल पे, और आपका टोटल सीटीसी है आपका 5 लाख रुपए, ठीक है। अब अगर इन हैंड सैलरी की बात करें तो आपको इन हैंड सैलरी कितनी मिल रही होगी, तो इन हैंड सैलरी आपको मिल रही होगी 36,000 के आसपास, thirty thirty five to thirty six thousand के आसपास आपको कुछ ना कुछ इन हैंड सैलरी मिल रही होती है, ठीक है। तो सही है इन हैंड सैलरी काफ़ी, मतलब सीटीसी के हिसाब से अगर आप देखोगे तो thirty five thirty six thousand rupees बढ़िया सैलरी है, तो ये आपको लगभग प्रोवाइड करा रही होती है LTI. अगर मैं जी ई टी 4 की बात करूँ तो उनका टोटल सीटीसी होता है 6.5 एल पी ए, मतलब 6.5 लाख रुपए, और जो उनकी इन हैंड सैलरी आ रही होती है वो आ रही होती है fifty five to fifty six thousand rupees, मतलब 55,000 से 56,000 रुपये उनको इन हैंड मिल रहा होगा सारे डिडक्शंस के बाद। और उनका भी जो होता है उनको भी ऐसे ही बोनस मिलता है बेस पैकेज का 20%, तो उसको आप अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो, तो उतना लगभग उनको ये आपका बोनस मिलता है, राइट। तो ये भी उन लोगों को मिल जाएगा। अब अगर इसके बाद बात करूँ तो इसके बाद एक और पोजीशन होती है स्पेशलाइज्ड इंजीनियर, उसका 8 L P A C T C होता है, लेकिन वो उसकी इसलिए मैं ज़्यादा बात नहीं कर रहा क्योंकि वो थोड़े बड़े कॉलेज में ही जनरल, जनरली ऑफर करती है LTI, और केवल काफ़ी कम भी हायरिंग होती है उसकी, तो उसके बारे में इसलिए ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहा। मेनली यही दो पोजीशन है, राइट, जिनके लिए freshers हायर किए जाते हैं। तो ये चीज़ हमको क्लियर हो गई दोनों प्रोफाइल की, ठीक है भैया। अब इसके बाद चलते हैं ट्रेनिंग्स पे। अब ये एक इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट है और काफ़ी लोग LTI की ट्रेनिंग्स के बारे में जानना चाहते हैं क्योंकि बहुत कुछ चीज़ें सुनी हुई हैं इसकी ट्रेनिंग्स के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो LTI में आपको काफ़ी ज़्यादा रिगरस Training मिल रही होगी। अब रिगरस Training मतलब काफ़ी सारी टेक स्टैक, काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज, काफ़ी सारे आपके टेस्ट, काफ़ी सारे आपके असाइनमेंट्स, ये होती है रिगरस Training, ये आपको मिल रही होगी। और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट टाइमिंग्स, Training की जो टाइमिंग्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं और Training भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। LTI एक ऐसी कंपनी है जो ट्रेनिंग्स को सबसे ज़्यादा सीरियसली लेती है। मैं ये बोल सकता हूँ कि जितनी भी I T M N Cs हैं उसमें LTI एक ऐसी कंपनी है जो ट्रेनिंग्स को काफ़ी ज़्यादा सीरियसली लेती है, ठीक है। तो ये है इसका कुछ हिसाब। और जो ट्रेनिंग्स है वो एक महीने से लेकर तीन महीने तक चल सकती है। मिनिमम टाइम आपके डोमेन के हिसाब से एक महीना और उससे ज़्यादा तीन महीना मैक्सिमम टाइम होता है, राइट। और इसके बाद आपको अलग-अलग बिजनेस यूनिट्स में डाला जाता है जिसमें आपको कुछ भी काम दिया जा सकता है। ट्रेनिंग्स के बाद ट्रेनिंग्स कुछ कॉमन टेक्नोलॉजीज पे होती हैं, कॉमन के साथ एक स्पेशलाइज्ड डोमेन जो भी आपको असाइन हुआ है उसके ऊपर भी होती हैं। जनरली जो प्रीवियस Training की बात करूँ तो LTI मेजरली लोगों को Java, mainframe, dot net, C plus plus इन सब चीज़ों पर ट्रेन करता था। बेसिकली इन लोगों इन चीज़ों पर तो करता ही था। बाकी आपका एस ए पी हो गया तो इसके ऊपर भी ट्रेनिंग्स दी जाती हैं। तो काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं, राइट। तो वो डिपेंड करेगा आपको क्या डोमेन मिलता है। फिर उसके बाद आ जाते हैं ट्रेनिंग्स में जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भैया क्या Training से फायर हो सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन LTI के लिए सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो देखो LTI में क्या होता है कि जब आपकी Training हो जाएगी तो आपका एक टेस्ट होता है, हैं एक टेस्ट होता है। उस टेस्ट को अटेम्प्ट करने के दो चांस मिलते हैं, दो चांस। और दो चांस में अगर आप क्लियर नहीं कर पाए आपको सीरियसली ट्रेनिंग्स पढ़नी पड़ेंगी, और अगर आप क्लियर नहीं कर पाए तो आपके चांसेस हैं कि वो आपको फायर कर सकते हैं, ठीक है। और ट्रेनिंग्स को काफ़ी ज़्यादा सीरियसली लिया जाता है, तो आपको अपना Training में कंट्रीब्यूशन भी अच्छा देना पड़ेगा, आपको अपने आ, मतलब ट्रेनिंग्स को बेसिकली आपको सीरियसली लेना पड़ेगा। आप ये नहीं कि ट्रेनिंग्स को हल्के में निकाल दो। तो LTI इस मामले में स्ट्रिक्ट है ट्रेनिंग्स के मामले में, ठीक है। तो टेस्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया, दो अटैम्प्ट्स मिलेंगे जिसमें आपको क्लियर करना होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं बेंच पीरियड के बारे में। सबसे कॉमन क्वेश्चन कि LTI में कितना बेंच पीरियड हो सकता है। तो देखो LTI में थोड़ा बहुत बेंच पीरियड तो आपका होगा, मतलब बेंच पर आपको बिठाला जा सकता है, मतलब, लेकिन ज़्यादा बेंच पीरियड इसलिए नहीं होगा क्योंकि उतनी बड़ी एमएनसी नहीं है कि अ, अ, मतलब जो एम्प्लॉय साइज है वो इतना ज़्यादा नहीं है और प्रोजेक्ट्स भी हैं उनके पास, तो ऐसा नहीं है कि कुछ बहुत ही ज़्यादा बेंच पीरियड हो जाएगा, लेकिन बेंच पीरियड हो सकता है, ठीक है। कई कई लोगों को फटाफट से प्रोजेक्ट असाइन हो सकता है, कई लोगों को टू मंथ्स तक का बेंच भी हो सकता है, ठीक है। और बेंच पीरियड पर कई लोग पूछते सैलरी आती है, तो जी हाँ सैलरी आती है, सैलरी में कोई कटौती नहीं आएगी, सैलरी आपको मिलेगी, लेकिन कहीं ना कहीं आपका यूटिलाइजेशन नीचे जाता है और कहीं ना कहीं एक वो डर का चांस बना रहता है, ठीक है। तो बेंच पीरियड पर जितना कम रहो उतना बेटर है।
बात करते हैं प्रोजेक्ट्स की, तो देखो प्रोजेक्ट्स की बात करूँ तो प्रोजेक्ट्स में डेवलपमेंट, टेस्टिंग, सपोर्ट तीनों के प्रोजेक्ट हैं। कुछ भी मिल सकता है, डेवलपमेंट भी मिल सकता है, टेस्टिंग मिल सकती है, मेंटेनेंस मिल सकता है, सपोर्ट मिल सकता है, तो कुछ भी काम मिल सकता है। डिपेंड करेगा कि तब क्लाइंट रिक्वायरमेंट क्या है, उनके पास प्रोजेक्ट्स कैसे हैं। इस पर मैं नहीं बोल सकता कि आपको ये प्रोजेक्ट मिलेगा वो प्रोजेक्ट मिलेगा, पूरा डिपेंड करेगा कंपनी पर किस प्रकार के प्रोजेक्ट हैं। Work Life Balance कितना हेक्टिक होने वाला है, प्रोजेक्ट कैसा होने वाला है, Work Culture कैसा लगेगा, ये सब प्रोजेक्ट पे ही डिपेंड करेगा। इस पर मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोलूँगा, ये सब कुछ प्रोजेक्ट पर डिपेंड करेगा। कई लोगों को प्रोजेक्ट ऐसा मिलता है जिसमें उतनी ही रिक्वायरमेंट होती है जितना आप काम करो। कई प्रोजेक्ट थोड़े सा ज़्यादा डिमांडिंग होती है तो आपको ज़्यादा काम करना पड़ सकता है। कई प्रोजेक्ट ऐसे भी हो सकते हैं जिसमें कम काम करना पड़े। कई प्रोजेक्ट्स में लर्निंग बहुत अच्छी होती है क्योंकि उसमें आपको ऐसे ऑब्जेक्ट्स दिए जा सकते हैं जिसमें पूरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, आप ही उसको डेवलपमेंट भी कर रहे हो, आप उस पर काम कर रहे हो। कई प्रोजेक्ट्स ऐसे भी होते हैं जिसमें केवल आपको एक्सेल शीट का वर्क दे दिया जाए। तो ये पूरा डिपेंड करेगा आपके लक फैक्टर पे, प्रोजेक्ट के फैक्टर पे कि आपको क्या लगेगा, लर्निंग्स कैसी लगेंगी, प्रोजेक्ट्स कैसे लगेंगे। तो पूरा तो प्रोजेक्ट फैक्टर ही है, ठीक है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो हाँ, ये चीज़ है कि LTI का जो लर्निंग कर्व है वो काफ़ी सही है। अगर आपको एक अच्छा प्रोजेक्ट मिलता है तो LTI company लर्निंग्स के हिसाब से एज अ फ्रेशर अगर आप जा रहे हो तो आपको दो साल में काफ़ी बढ़िया लर्निंग्स दे देगी। इस कंपनी में काम करने का तरीका कुछ इस प्रकार का है कि आपको लर्निंग्स काफ़ी बढ़िया आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि मैं काफ़ी चीज़ें सीख के जाऊँगा। अगर मैं एक दो साल का एक्सपीरियंस ले रहा हूँ तो वो वर्थ रहेगा, ठीक है। अगर अब इसके बाद आगे की बात करूँ तो क्या रह जाता है, इसके बाद आगे रह जाता है हाइक्स। तो देखो हाइक्स के लिए मैं बताता हूँ, तो हाइक्स अगर आप एज अ फ्रेशर ज्वाइन कर रहे हो तो आपको शुरू में सही हाइक्स मिल सकती हैं, लेकिन हाइक्स स्टार्टिंग से ही परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग पर डिपेंड करती हैं। आपका जो परफॉर्मेंस है वो आपके मैनेजर के द्वारा, टीम लीड के द्वारा काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्टली मॉनिटर किया जाता है, उस बेस पर आपको हाइक मिलेंगी। लेकिन एज अ फ्रेशर आप शुरू के फर्स्ट ईयर में थोड़ी सी अच्छी हाइक एक्सपेक्ट कर सकते हो, बिटवीन टेन टू ट्वेंटी परसेंट इतना आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अगर आप अभी फर्स्ट ईयर में हो। उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग की जाती है और उस हिसाब से आपको हाइक्स मिलती हैं। अगर आपका परफॉर्मेंस बिलो एवरेज है तो आपको की हाइक्स थोड़ी कम भी हो सकती हैं, काफ़ी कम भी हो सकती हैं। और अगर आप एक आउटस्टैंडिंग परफॉर्मर निकलते हो तो उस हिसाब से आपकी हाइक्स अच्छी भी होंगी। ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्टली परफॉर्मेंस पर मेज़र किया जाता है, इसमें डिफ़ॉल्ट वाला सिस्टम नहीं है, पूरा परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग है। लेकिन शुरू के फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में आपको थोड़ी सी हाइक अच्छी मिल सकती है। जब आपने एज अ फ्रेशर ज्वाइन किया तो आप ट्वेंटी परसेंट तक का हाइक एक्सपेक्ट कर सकते हो। So that's all about the video. I hope मैंने सारी चीज़ें आपको डिलीवर कर दी एक ही वीडियो में। अगर आपको किसी और कंपनी पे इस प्रकार की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Thank you so much for watching this. Please make sure you drop a like for this video and subscribe this channel. Thank you.